हेलो दोस्टों स्वागत है आपका इस वीडियो में और ये वीडियो बहुत इंपर्टेंट होने वाली है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि How To Increase Your CTR CTR क्या होता है और कैसे उसको इंक्रीज कर सकते हैं जो कि बहुत important है एक वीडियो के अंदर और आज मैं आपको complete detail में बताने वाला हूँ कि CTR क्या होता है और कैसे CTR को increase के जाता है CTR अगर आपका बढ़ेगा यानि कि impression बढ़ेगा impression बढ़ेंगे तो views बढ़ेंगे और views बढ़ेंगे तो subscribers भी बढ़ेंगे जब आप इस्टूडियो में आप सोर्स में जाओगे सोर्स में जाने के बाद आपको वहाँ पर दिख जाएगा impression click to rate ठीक है क्लिक करेंगे और बाहर चला जाएगा तो आपको कैसे इंप्रूब करना अब यूटूब ने तो आपकी वीडियो पर 2000 इंप्रेशन बढ़ेंगे लेकिन महाँ से click कितना है only 200 वो क्यों भाई उसका यही कारण है क्योंकि आपका thumbnail attractive नहीं होगा और आपका thumbnail आई catchy नहीं होगा आपने thumbnails के अंदर वो catchy lines नहीं लिखे होगी जिसके वैसे वह वहाँ पर आया और आपकी वीडियो को नहीं देखा शिरिफ आपकी वीडियो को क्लिक करा दो सेकेंड देखी और बाहर निकल गया title और thumbnails यह दो ही चीज़े matter करती है click-through rate को increase करने के अंदर टाइटल भाई 10-15% टाइडल का रोल होता है अगर हम किसी वीडियो पढ़ जाएंगे मतलब हम कोई भी वीडियो सर्च कर रहे हैं और हम देखें हम उसको title तो बाद में पढ़ेंगे पहले हम thumbnails को देखेंगे बाई 10-15% एसा होता है लेकिन mostly 85% 80-90% मतलब लोग thumbnails को देखकर के आपकी वीडियो के अंदर जाते हैं तो आपको thumbnails पर बहुत work करना पड़ेगा अगर आप सोचने हों कि मैं अच्छा thumbnails बना रहा हूं अच्छी वीडियो एडिट कर रहा हूं अच्छा titles लगा रहा हूं फिर भी हम thumbnails पर work कर लेना है बहुत अच्छे से thumbnails को इस तरह से आपको बनाना है ताकि कोई इसली से पढ़ सके उसको easy to understand हो क्या आप बताना चाहरे हो thumbnails के अंदर ठीक है तो दो चीज़े हैं टाइटल और अगर आप इन दोनों को इंप्रूब कर लेते हो तो भाई आपकी वीडियो पर आते हो तो भाई पिक्सल लैब एक बहुत अच्छी एप्लिकेशन से जहां से आप बनाता था और काफी अच्छा रेस्वोंस भी आता था और आता भी है लेकिन अपने अपने फोटोशॉप से बनाता हूं क्योंकि मेरे को पिक्सल लैब के कुछ टाइम तक अच्छे लगत लेकिन मैं फोटोशॉप से बनाता हूं अगर आपके पास फोटोशॉप नहीं है क्योंकि वह तो प्रोपर एक सिस्टम में चलता है आपके पास लैप्टॉप और लेकिन अगर आपके पास एक एंडॉइड मुबाइल फोन है तो भाई आप उसको इसली से डाउनलोड करके थमनेल्स बनाना सीख सकते हैं और बना भी सकते हैं वहाँ से जाकर के और अगर आप फोटोशॉप यूज करते हो तो भाई आई बटन में चले जाना है वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगी वीडियो कि मैं अपने थमनेल्स कैसे बनाता हूं मैंने वहाँ पर कंप्लीट ड बनाते हो तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको यह वीडियो अच्छी लगी वीडियो अच्छी लगी तो फिले इसको लाइक शेयर और चैनल को सुस्क्राइब जुरू कर देना थैंक यू